हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सुभी में नाम है दीपकुडिकिटेक हिंदी की स्पीडर में आप सभी काव बहुत बहुत सौर हैं दूस्तों जितने भी टिक टॉक लवर्स यहाँ पर देख रहे हैं उनके लिए एक बहुत बड़ी खुसकबरी है कि यहाँ पर दूस्तों कु पहल भेजी ही जितने भी इंडियन भारति यहाँ पर वरकर थे उनको के अभी टिक टॉक इंडिया जो है गौर्इन से बात कर दी है और उसके बाद दोस्तों यह उमीद लगाई जादी है कि TikTok जल्द ही इंडिया में बापसी कर सकती है जैसी कि दूस्तों यहाँ पर PUBG भी यहाँ बापसी कर रहा है दूस्तों TikTok को इंडिया में बैन हुए लगवग चार महीने हो चुके हैं और उसके दूस्तों अब इतने दिनों बाद जो है जो TikTok के इंडियन हैड है निकिल गांदी उन्होंने अभी हाली में जितने भी यहाँ पर भारती वर्कर्स हैं इंडिया में TikTok के जो TikTok की यहाँ पर पैरेंट का अपनी है बाई डांस में लगवग यहाँ पर 2000 वर्कर्स जो हैं वो यहाँ पर TikTok इंडिया में काम करते हैं यहाँ पर TikTok और Hello को मिला कर और यहाँ पर दोस्तों सभी को यहाँ पर जो TikTok के head है निकल गांदी की तरफ से mail भेजी गही है कि अभी TikTok इंडिया बात कर दी है आपे गौर्मेंट के साथ और यह उमीद लगाई जादी है कि TikTok भी अभी PUBG की तरफ जो है वो इंडिया में बापसी करने वाला है दोस्तों आप सभी को पता है कि 2019 में TikTok जो है वो free apps में second number पर रहा है play store पे और यहाँ पर लगवग 120 million जो है वो active users है जो दोस्तों TikTok पर daily video जो है sword video upload करते थे और यहाँ पर वो अभी उमीद कर रहे है कि TikTok जो है वो इंडिया में बापसी आ जाए तो यहाँ पर उमीद जो है अब लग दी है जिस तरही से आपे जो TikTok के इंडियन head है उन्होंने आपे mail बेजा अपने workers को वो बताया है कि यहाँ पर वो अभी government के साथ काम कर रहे है और जल्द ही उमीद लगाई जा सकती है कि TikTok जो है इंडिया में आ जाए दोस्तों आपको क्या लगता है मुझे comments करके जरूस बताएगा तो यह सभी news जो है निकल कर आई है TikTok की तब से जो उमीद है आपको वीडियो पसंद आएगी तो इस वीडियो को like और share कर दीजेगा चैनल